Hello and welcome to my channel SK Helping Hand Tutorials. Friends, आज हम देखेंगे hindi का मूल्यांकन पत्रक तीन। तो आप देख सकते हैं इसके पूर्णांक अस्सी और समय जो है वो ढाई घंटे की परीक्षा रहेगी। विषय hindi की बात हम कर रहे हैं। तो पहला जो आपका भाग इसमें विभाजित है वो बाईस अंक का है, आप देख सकते हैं, और इसमें एक एक अंक, तीन अंक और चार अंक, तो प्रत्येक प्रश्न के अलग-अलग अंक विभाजित हैं। कुल बाईस अंक के प्रश्न हैं ये। तो पहला प्रश्न हम शुरू करते हैं। लोकतांत्रिक सरकार कहते हैं राजा द्वारा चुनी हुई, राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त, व्यक्ति द्वारा नामित या जनता द्वारा चुनी हुई। तो इसका सही उत्तर है द, जनता द्वारा चुनी हुई। अगले प्रश्न को देखते हैं। सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण किसने करवाया था? तो ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने करवाया था। नवरात्र पर बनवीर ने सारे चित्तौड़ में किसका आयोजन करवाया? तो उन्होंने नाच रंग का आयोजन करवाया था वहाँ के राजकुमार को मृत्यु देने के लिए। गड़सीसर तालाब की क्या उपयोगिता है? कबड्डी खेल का मुख्य लाभ बताइए। भगिनी निवेदिता किस देश से आई थी? तो इसके उत्तर हम लोग देख लेते हैं अब जल्दी से। गड़सीसर तालाब जैसलमेर की जीवन रेखा है। यह वहाँ पानी के पीने, पीने के पानी का मुख्य स्रोत है। तो जैसलमेर की जीवन रेखा है। जीवन रेखा क्यों कहा गया है? क्योंकि पा-, पीने का पानी का मुख्य स्रोत है ये। अगला है कबड्डी खेल का मुख्य लाभ क्या है? कबड्डी का खेल हमारी एकाग्रता और स्टैमिना को बढ़ाता है। कबड्डी खेल से हमारी गति बढ़ती है, जिसके कारण हमारी मानसिक और शारीरिक क्षमता मजबूत बन जाती है। अगला प्रश्न था भगिनी निवेदिता किस देश से भारत आई? तो वे आयरलैंड से भारत में आई। इसके बाद का प्रश्न देखते हैं। सदाचारी पुरुष हमारे आदर्श क्यों हैं? सदाचारी व्यक्ति उत्तम गुणों का धनी होता है। वह अपनी विनम्रता, ईमानदारी और अच्छे व्यवहार तथा परोपकारी कार्य से महापुरुष के रूप में जाना जाता है और हमारा आदर्श बन जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। शरीर चुस्त रखने के प्रमुख उपाय बताने हैं आपको। तो शरीर चुस्त रखने हेतु भागदौड़ वाले खेल खेलने चाहिए, नियमित व्यायाम कर, व्यायाम करना चाहिए, खुली धूप और शुद्ध हवा का सेवन करना चाहिए, शुद्ध और ताज़ी हवा का सेवन करना चाहिए। तो यहाँ पे ये लाइन रिपीट हो गई है, आप इसको यहाँ तक भी याद कर सकते हैं। खुली धूप और शुद्ध हवा का सेवन हमें करना चाहिए। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या आठ की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे आपको खंड अ के शब्दों को खंड ब के शब्दों से मिलान करना है।
सदाचार, यहाँ पे विलोम शब्द दिए गए हैं तो इनके विलोम शब्द ढूँढने हैं। सदाचार का विलोम शब्द है दुराचार। ईमानदार, ईमानदार का शब्द जो है विलोम बेईमान। सम्मान तो अपमान। निर्भय, भयभीत। निर्भय होता है जिसे कोई डर नहीं हो। अनुकूल, प्रतिकूल। तो ये विलोम शब्द आप देख सकते हैं, इस तरीके से उत्तर याद रखेंगे। अगला जो है वह गद्यांश है। गद्यांश को पढ़ के आपको नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर आपको देना होगा। तो गद्यांश को हम लोग पढ़ते हैं। हमारा भोजन भी शुद्ध, ताज़ा और पौष्टिक होना चाहिए। खुली हुई चीज़ें जिन पर मक्खियाँ भिनभिनाती हों कभी नहीं खानी चाहिए। फल और सब्जियों का उपयोग धोकर ही करने में समझदारी है। खुली चीज़ें और पहले से काट कर रखे फलों को खाने से बीमार पड़ने का भय रहता है। विद्यालय में मिलने वाली डी वॉर्मिंग की गोलियों से भी पेट की बीमारियाँ दूर रहती हैं। आयरन की गोलियों से स्वास्थ्य तरोताज़ा रहता है। यहाँ आप देख सकते हैं प्रत्येक प्रश्न डेढ़ अंक का है, चार प्रश्न दिए गए हैं, अर्थात छः अंक जो है ये गद्यांश है। प्रश्न देख लेते हैं, हमारा भोजन कैसा होना चाहिए, तो इसका उत्तर देखते हैं। हमारा भोजन शुद्ध, ताज़ा और पौष्टिक होना चाहिए। यहाँ से आपको प्रथम लाइन में ही इसका उत्तर मिल जाता है। अगला प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। किस प्रकार के खाद्य पदार्थ नहीं खाने चाहिए? खुली हुई चीज़ें जिन पर मक्खियाँ भिनभिनाती हों कभी नहीं खानी चाहिए। अगला प्रश्न देखेंगे, विद्यालय में दी जाने वाली दो गोलियों के उपयोग बताने हैं। तो विद्यालय में दी जाने वाली दो गोलियाँ, आप यहाँ से उत्तर लिखेंगे। इसका अंतिम लाइन जो है यही उत्तर है। विद्यालय में मिलने वाली डी वॉर्मिंग की गोलियों से पेट की बीमारियाँ दूर रहती हैं। आयरन की गोलियों से स्वास्थ्य तरोताज़ा रहता है। अगला प्रश्न देखेंगे, बीमारियों को हम कैसे दूर रख सकते हैं, तो इसका उत्तर हम देखते हैं पैराग्राफ में। अगला प्रश्न देखेंगे, हम भारत के भरत कविता के आधार पर हिंदुस्तान की खानों से निकलता है, तो हीरा निकलता है, उनके अनुसार उत्तर है इसका। अगला प्रश्न, किताबों में साइंस की आवाज़ है, पंक्ति का आशय आपको बताना है। रहीम के अनुसार बड़ा आदमी कौन है, तो इन दोनों ही प्रश्नों का उत्तर हम देखेंगे अब। कवि सफदर हाशमी के अनुसार किताबें ज्ञान का भंडार होती हैं, क्योंकि हमें यहाँ पे पूछा गया है किताबें कैसे साइंस की आवाज़ है, तो हमने कवि का नाम बता दिया। कवि का नाम ध्यान रखिएगा, सफदर हाशमी। किताबों में रॉकेट, अंतरिक्ष, पृथ्वी के रहस्यों का ज्ञान मिलता है, किताबें बहुत उपयोगी हैं, तो यही उसमें जो है मुख्य कारण बताया गया और यही आपको उत्तर में लिखना होगा। अगला प्रश्न था, रहीम के अनुसार बड़ा आदमी कौन होता है, तो उत्तर देखते हैं।
अगला प्रश्न है रिक्त स्थान का, तो रिक्त स्थान को हम लोग भरेंगे। मैं भी भूखा ना रहूँ, साधु ना भूखा जाए। टूटे से फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ जाए। इस धरती के हर मानव को मानवता से नाता जोड़ें। वीर डैश की गाथाएँ हमको याद दिलाती हैं। वीर शहीद की गाथाएँ हमको याद दिलाती हैं। आज़ादी के दिवस तिरंगा घर घर पर लहराता है। साहस और वीरता अपने पुरखों की सौगात है। अगला प्रश्न देखते हैं, आकाश का समानार्थी अर्थात पर्यायवाची शब्द बताना है, तो इसका उत्तर स है नभ। नेक्स्ट प्रश्न में आपको मुहावरे दिए गए हैं, नमक मिर्च मिलाना और पीठ दिखाना, इनका आपको वाक्य में प्रयोग करना है, तो इनके वाक्य हम लोग देख लेते हैं। नमक मिर्च मिलाना, आजकल मीडिया हर बात को नमक मिर्च मिलाकर बताती है। पीठ दिखाना, भारतीय सैनिक युद्ध भूमि में जान दे देते हैं परंतु पीठ नहीं दिखाते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित शब्दों के लिंग परिवर्तन करके पुनः लिखना है आपको, तो उत्तर आपको इसके लिखना है। मोर तो मोरनी, न पे बड़ी की मात्रा यहाँ पे लगा देंगे आप। शेर शेरनी, ऊँट ऊँटनी, नट नटनी, तो सब पे आपको बड़ी न पे बड़ी की मात्रा लगा के उत्तर लिखना है। दिए गए वाक्य में से आपको क्रिया ढूंढनी है और संज्ञा ढूंढनी है। हलवाई भोजन बना रहा है तो हलवाई और भोजन संज्ञा हो गया और बना रहा है बनाना जो है क्रिया हो गया। दिए गए वाक्य में से सर्वनाम और विशेषण पद को छांटना है। यह चालाक लोमड़ी है, तो सर्वनाम तो हो गया यह और विशेषण हो गया चालाक। लोमड़ी कैसी है? चालाक। अगला प्रश्न अठारहवां, उसका अ भाग है, आपको उपसर्ग को अलग करना है। उपसर्ग वह हिस्सा होता है शब्द का जो कि आगे लगता है, तो अतिशय, तो आपको इसका उत्तर इस तरीके से लिखना है, अति बीच में प्लस का साइन और फिर शय, अतिशय, फिर अनुक्रम तो अनु प्लस क्रम। अगला प्रश्न है, आपको प्रत्यय ढूंढना है, तो प्रत्यय शब्द के पीछे जुड़ के नए शब्द का निर्माण करता है। तो चलिए हम यहाँ पे देखते हैं प्रत्यय कौन सा है, रक्तिम, तो यहाँ पे है रक्त प्लस इम, इम यहाँ पे प्रत्यय है। और फिर खिलाड़ी में आ, खिलाड़ी आपको ध्यान में रखना है, मूल शब्द इसका खेल प्लस आड़ी, आड़ी इसका आ, जो है प्रत्यय है, तो ये थोड़ा सा अलग दिए हुए हैं, आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। आपके विद्यालय में आयोजित खेल प्रतियोगिता के अनुभव को संवाद रूप में लिखना है, तो संवाद रूप में आप किसी भी तरीके से लिख सकते हैं कि आपने किस खेल में भाग लिया और आपका क्या-क्या अनुभव रहा वहाँ पर, क्या चीज़ आपको सीखने को लग, अच्छी लगी और क्या खेल के बारे में अच्छा लगा। फिर आपको जो है कहानी लिखनी है, सूर्य और वायु अथवा सोने के अंडे देने वाली मुर्गी अथवा दीपावली, स्वतंत्रता दिवस, प्रदूषण या स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत। तो पहले के पेपर देखे हैं तो उनमें आपको इनमें से कोई एक उत्तर अवश्य मिल जाएगा, आप उसमें से कर सकते हैं।
अगला प्रश्न देखेंगे, बाईसवां प्रश्न, दिए गए वाक्यों को पढ़कर वर्ग पहली को आपको पूर्ण करना है। तो आ, शब्द जो है आपको ढूँढने हैं। इसका अभ्यास ये खेल की तरीके से है। शहद, शहद को मधु भी कहा जाता है, तो इसका उत्तर आपको मधु लिखना है। दूसरा है एक खाद्य पदार्थ, तो खाद्य पदार्थ में यहाँ पे दिया हुआ है अचार। फिर उसके बाद समुद्र, समुद्र को कहा जाता है उदधि, तो उदधि इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट है गिनती, गिनती यहाँ पे जो दी गई थी वो है चार। चार यहाँ पे कोई भी गिनती की संख्या हो सकती है। अगला शब्द देखते हैं कहना। तो कहना के लिए जो शब्द यहाँ पे दिया गया है और फिर है मन को अच्छा लगना। कहना का उत्तर है बोलना। आप यहाँ पे देख सकते हैं बोलना और फिर मन को अच्छा लगना मधुर। अगला प्रश्न हम देखते हैं तेईसवां, परिवेशीय सजगता से संबंधित है। घर की साफ सफाई में आपका क्या योगदान हो सकता है, आपको वो लिखना है। और स्कूल की बस में चढ़ते समय क्या-क्या सावधानियां आपको रखनी चाहिए। तो चलिए इसका उत्तर हम लोग अभी देखते हैं। घर की साफ सफाई में मेरा योगदान कमरे साफ करना, छत से जाले हटाना, आ, पहले खिलौने, कॉपी, पेन, सामान जगह पर व्यवस्थित रखना, घर में लगे पेड़ पौधों में पानी आप डाल सकते हैं, कूड़ा कचरा उठाकर कचरा पत्र में ही डालना, दीवारों पर नहीं लिखना और उन्हें गंदा नहीं करना आदि रूप में हो सकता है। अगला प्रश्न था स्कूल की बस में चढ़ते समय क्या-क्या सावधानियां हमें रखनी चाहिए। तो इसका उत्तर हम लोग आ, देख लेते हैं। आप क्या लिख सकते हैं यहाँ पर। स्कूल की बस में चढ़ते समय पहले तो बस जब रुकेगी पूरी तभी आपको बस में चढ़ना होता है। और यह इस बात का ध्यान रखेंगे कि आप आपके लिए निर्धारित बस में ही चढ़ रहे हैं। गंतव्य स्थान आपको पता होना चाहिए कि क्या वो वहीं की बस है अथवा नहीं, और यदि बस आ, चल रही है तो आगे की तरफ मुंह करके हमें उसमें चढ़ना चाहिए। तो ये कुछ सावधानियां हैं जिसका हमें आ, रखना चाहिए। उम्मीद है आपको प्रश्न पत्र जो है स्पष्टता से समझ आ चुका होगा। आपके कोई भी आगे डिमांड हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। प्रयास किया जा रहा है नियमित, कुछ समय का अभाव रहता है तो उसके लिए क्षमा चाहते हैं। वीडियो पसंद आया तो do like and do share. Thank you.